हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Manjeet, gardeningwithmanjit में आपका स्वागत है। आज मैं फ्रेश बीन के ऊपर अपनी video लेकर आई हूँ। ये देखिए, फ्रेश बीन के स्प्राउट्स निकल आए हैं और ये बहुत आसानी से जल्दी से निकल आते हैं। और गमले, गमले का जो साइज़ है वो आप आठ से नौ इंच के गमले में भी इसको लगाएंगे तो आराम से आप इस पर लगा सकते हैं। ये देखिए, एक मंथ बाद की ये video है और उसमें देखिए पौधा कितना ग्रोथ कर गया है और इसमें फ्लावर्स भी देखिए बन गए हैं। और बहुत आसानी से ये गमले में हम लोग terrace garden पे इसको लगा सकते हैं। और वन मंथ में ही इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो गई है। और इसका हाइट फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रहता है, छोटे ही साइज़ में ये पॉट काफ़ी अच्छी, ये मतलब पॉट में ये ग्रोथ कर जाता है और फ्रूटिंग भी ये बहुत जल्दी देने लग जाता है। लगभग दो मंथ में आप इसकी हार्वेस्टिंग भी कर सकते हैं। देखिए कितने सारे फ्लावर्स बने हुए हैं। और मिट्टी आप इसमें फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल और थर्टी परसेंट इसमें आप वर्मी कंपोस्ट और चाहे काउडंग आप कुछ भी इसको दे सकते हैं। ये देखिए, ये और कुछ दिन के बाद की video है और इसमें ढेर सारे फ्लावर, उसमें फ्रेश बीन भी देखिए बननी शुरू हो गई। लगभग चालीस दिन में आपको फ्रेश बीन बननी शुरू हो जाती है। और पेस्टिसाइड्स वगैरह की इसमें देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप नीम ऑयल का स्प्रे आप करते रहें और पंद्रह बीस दिन के अंतर पे थोड़ा सा आप लिक्विड मैन्योर जो है, चाहे सरसों की खली का लिक्विड दे दें, चाहे आप बनाना पील फर्टिलाइज़र दे दें, तो उससे इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। शिमला मिर्च का पौधा देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसमें फ्रूटिंग आनी शुरू हो गई है। छोटे से पौधे हैं और मैंने अपनी बड़ी सी क्यारी में लगाया है। और ये आज ट्वेंटी थर्ड ऑफ फेब्रवरी है, ये आज मैं शूटिंग कर रही हूँ। और ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ आप देख रहे हैं, कितनी सारी इसमें फ्रेश बीन्स लगी हुई है। अगर आप अपनी छत पे गार्डन, terrace garden पे आप इसको कर रहे हैं तो पाँच छः पौधा अगर आपने लगा लिया है तो आपके किचन के लिए आपकी सब्जी बहुत भरपूर मात्रा में आपको मिल जाएगी और काफ़ी क्वांटिटी में फ्रेश ऑर्गेनिक आप इसको हार्वेस्ट कर सकते हैं। और इसके लिए जगह की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं। हाँ, इसको फुल सनलाइट चाहिए ताकि इसमें जो फ्रूट्स हैं, जो वेजिटेबल्स हैं, उसकी ग्रोथ अच्छी हो सके। जितने भी वेजिटेबल वाले plants होते हैं उनको फुल सनलाइट चाहिए रहता है। और इसका हाइट फ्रेंड्स इतना ही हाइट रहेगा, ये बहुत लंबी वाली बेल में नहीं काउंट आता है। छोटी ही हाइट में ये आपका गमले में बहुत अच्छी ग्रोथ कर जाएगा। और फ्लावर्स, इसको आप अप्रैल से मई तक में आप इसकी हार्वेस्टिंग भरपूर मात्रा में लेते रह सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रेश बीन आपको दिखाई दे रहा है, इसकी ग्रोथ अच्छी। और 10 दिन में इसमें मैं इसके हार्वेस्टिंग भी शुरू कर दूंगी और जब मैं इसको हार्वेस्ट करूंगी फ्रेंड्स तो उसका भी अपडेट मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आपको मेरा video कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। और साथ ही साथ आप अपनी छत पे भी इस तरह से ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स लगाते रहें और फ्रेश खाते रहें। बहुत ज़्यादा केयर की इसमें आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मैंने इसमें देखिए एक क्यारी में पाँच से छः मैंने इसमें फ्रेश बीन के पौधे लगाए हुए हैं। और हाइट भी देख रहे हैं आप फ्रेंड्स, इसमें फ्रूटिंग आनी शुरू हो गई है और हाइट इसकी ग्रोथ इतनी ही है, इससे ज़्यादा इसकी ग्रोथ ऊपर नहीं आएगी। तो छोटे से गमले में भी आप इसकी अच्छी ग्रोथ कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको अपनी ये स्ट्रॉबेरी हार्वेस्ट की है, ये मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी। बहुत ही अच्छी जूसी ये मेरी हार्वेस्टिंग आज स्ट्रॉबेरी की मुझको मिली है। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस कर दीजिएगा। Thank you.